नमस्कार इस समाई के दोस्तों एक बेहत बड़ी अपडेट सामने निकल के आ रही है राहुल गांधी को लेकर के कोड से जी हाँ दोस्तों आप लोगों को बताते चलें राहुल गांधी ने हाई कोड में याचिका दायर की है और राहत की मांग की है इस बीच यहाँ पर उनक राहुल गांधी मामले में सुनवाई से गुजरात हाई कोड के जज ने खुद को किया है अलग गुजरात हाई कोड की एक जज ने मोदी सरनेम से जुड़े मानहानी मामले में खुद को अलग कर लिया है राहुल गांधी ने मान हानी के मामले में अपनी सजा पर रोक लगाने के लिए गुजरात हाई कोड का दर्वाजा खटखटाया है सम्मंद में याचिका दायर की गई है इससे कुछ दिन पहले सूरत के ससन कोड ने पिछले महिने निचली अदालत के दौरा दी गई दो साल की कैद के सजा के खिलाफ उनकी अपिल खारिज कर दी थी बताते चलें राहुल गांधी के वकील पी एस चमपानेरी ने जश्टिस गीता गोपी से इस मामले की जल्द सुनवाई की अपिल की रिपोर्ट के अनुसार कुछ देश सुनवाई भी हुई लेकिन बाद में जश्टिस गीता गोपी ने इस केस पर सुनवाई को लेकर के कहा कि मेरे समच नहीं रिपोर्ट में कहा गया है कि राहुल गांधी के वकील ने कहा है कि अदालत इस मामले को पहले बुदवार को सुनने को तयार थी लेकिन जब ये सुनवाई के लिए सामने आया तो जश्टिस गीता गोपी इस से अलग हो गई ये यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि राहुल गांधी के मामले को लेकर के जज ने खुद को अलग कर लिया है कैसे समाई की बड़ी ख़बर थी लेटेस्ट अपडेट राहुल गांधी को लेकर के सामने निकल के आई दोस्तों अगर वीडियो पसंद आयो हो तो लाइक जरूर कीजेगा वीडियो का और शेयर करना मत भूलिएगा अपने सभी दोस्तों में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद